बॉलीवुड में काफ़ी ज़्यादा झोल माल चल रहा है। मतलब कि चार मूवीज़ जो हाल फ़िलहाल में रिलीज़ होने वाली है ओ माई गॉड टू gadar2, jawan और salaar, इन चारों में कुछ ना कुछ झोल चल रहा है। अब इतना झोल झोल क्यों कर रहा है, उसके पीछे रीजन सुनो। तो ओ माई गॉड वन तो सबको याद होगा। तो मेरे को बहुत ज़्यादा वाइब्स आ रहे हैं ओ माई गॉड टू में ओ माई गॉड वन की। मतलब कि इसमें भी कोर्ट रूम ड्रामा है। बस इसमें फ़र्क ये है कि अक्षय कुमार इस बार शिवजी का कैरेक्टर पोर्ट्रे कर रहे हैं और इसमें एक नास्तिक की जगह एक आस्तिक है जो कि भगवान को अपना सब कुछ मानता है। बट मुझे काफ़ी ज़्यादा हाई चांसेस लग रहे हैं कि ये फिर से हिंदू सेंटीमेंट को हर्ट कर सकती है। मैं हंड्रेड परसेंट चाहता हूँ कि मुझे गलत प्रूफ कर दे ये मूवी और ये मूवी एक अच्छी मूवी निकल जाए। बट ये मूवी कहीं अक्षय कुमार की बच्चन पांडे जैसा हमारा काट ना ले, क्योंकि बच्चन पांडे की मूवी काफ़ी ज़्यादा एक्शन पे बेची जा रही थी। बट मूवी में उतने ही एक्शन सीन थे जितने ट्रेलर में दिखाए गए थे। इसके साथ हमारा बहुत बुरा था। इसके साथ गदर टू, उसमें हमें कहा जा रहा है कि सनी देओल का मेन कैरेक्टर नहीं होगा, उनके बेटे पे मेन फोकस होगा। देओल के लिए तो हम मूवी देखने जा रहे हैं, वापस वो अशरफ अली हैंडपंप कमाने वाला सीन। अब देश तरक्की कर गया है, शायद अब नल उखाड़ेंगे। सब चीज़ को बाहर रखते हुए हम लोग मेन चीज़ पे फोकस कर रहे थे। काफ़ी हाई चांसेस इस मूवी के हैं कि इसमें उनके बेटे पे ही मेन फोकस है। सवीना और उनका कैरेक्टर साइड का है, मतलब अपने बेटे को स्टार्टिंग में सिर्फ़ बिल्डअप देने भर है। और अगर मूवी में स्टोरी बहुत ही अच्छी होगी तो उनका बेटा भी हिट हो सकता है। मतलब इस मूवी में उनका बेटा, जो कि डायरेक्टर का अपना बेटा है।
नेपोटिज्म।
अब आते हैं jawan पे। तो jawan काफ़ी ज़्यादा पठान वाली वाइब दे रही है और इसमें तो एक अलग ही रूमर चल रहा है कि शाहरुख खान का इसमें तीन कैरेक्टर होने वाला है। मतलब एक वो जो चिकना आपने देखा, एक गंजा और एक उनके बाप का कैरेक्टर जो कि पूरा पट्टी से घिरा हुआ है और वो शायद फ्लैशबैक का सीन हो सकता है। अगर ऐसा हुआ तो काफ़ी अच्छा होगा, मज़ा आएगा देखने में शाहरुख खान को तीन अलग अलग कैरेक्टर पोर्ट्रे करते हुए। और अगर ऐसा हुआ तो शाहरुख खान एक नया रिकॉर्ड भी सेट कर सकते हैं पठान के रिकॉर्ड्स को ब्रेक करते हुए। salaar, हर कोई इस मूवी को केजीएफ से जोड़ दे रहा है, मतलब कि केजीएफ और salaar कनेक्टेड कनेक्टेड हर जगह हो रही हैं। बट मेरे हिसाब से ये स्टैंड अलोन मूवी ही है कि अगर केजीएफ का होता तो कहीं ना कहीं तो थोड़ी सी भी ग्लिम्स हमें लिखती ना कि भाई की या फिर केजीएफ की, बट ऐसा कनेक्शन कहीं भी नहीं है और कहीं भी ऑफिशियली ये बात लीक नहीं हो रही है कि भाई कोई कनेक्शन होने वाला है, ये सिर्फ फैंस के हैं क्योंकि ये दोनों एक ही डायरेक्टर के थ्रू बनाए जा रहे हैं। और अगर ऐसा होता तो अनुराग कश्यप की सारी movies कनेक्टेड ही होती। बट salaar को मैं खुद भी चाह रहा हूँ कि वो केजीएफ से कनेक्टेड हो, क्योंकि फिर एक बहुत ही अच्छी स्टोरी और एक अच्छी यूनिवर्स को बिल्ड होते हुए हम लोग देखेंगे अपने आंखों से। तो I hope कि बॉलीवुड अपने आप को रिटेन कर ले, अपने आप को बैक लाए एक्शन में और वापस से एक हिट पे हिट, हिट पे हिट देते रहे। और अक्षय कुमार के लिए 2023 काफ़ी अच्छा साल हो, वरना 2022 की तरफ फिर उनकी सारी movies फ्लॉप ही होते रहेंगी।